एई गाईस वेलकम बैक माई योट्यूब चैनल जैसे कि मैंने से पहले वीडियो में कहा था कि एक न्यूव वीडियो आने वाला है तो न्यूव वीडियो आजुक है ये मैंने एक ऑईल का बॉटल यह है अल्मन आयल और उसका यह कैप था जिसके निकाल दिया है अब मैं इस के उपर हार्ट शेप कट करके स्टिक कर दूंगी डबल साइडे टेप से और यह कुछ कलर ले रहे हूं तो गाइस इस वीडियो के साथ एक और गुड नियूज भी है गुड नियूज यह है कि अब मेरी विंटर विकेशन स्टार्ट हो गए है तो अब वीडियो थोड़े और जल्दी जल्दी आएंगे यह वैसे तो यह वीडियो और भी जल्दी आ जाता बट स्कूल स्टार्ट हो गए थे तो मैं एडिटी ने कर पाई तो अपसे विंटर विकेशन स्टार्ट हो गए इसलिए मैं इसे एडिट करके डाल रही हूं तो फ्रेंड्स यह देख सकते हैं जाना मेरा वाइट कणर का खतम हो जुकत है यह एसलिए मैं स्क्यूपर सबसे पहले स्कीं कलर कर दे रही हूं ओसके बाद फिर एलो मैं इसे पेंट ब्रॉस से लगई लग वाटल में लगा ले नहीं उसके बाद फिर मैं उसे इससे कलर करके फैला दे रही हूं अच्छे त से आप लोगों को करना है और हम अब मेरा नेक्स्ट वीडियो क्रिस्मस पर ही आने वाला है और मैं क्रिस्मस पर ऐसे बड़ी-बड़ी वीडियो नहीं शॉट्स बना कर डालने माली हूं यही गुड़ न्यूस थी आप लोगों के लिए कि मेरी विंटर विकेशन स्टार्ट हो गई है तो अपसे शॉट्स वीडियो आने वाली है मेरे यूट्यूब चैनल पर कि मैं कोशिश करूंगी कि मैं जादा जादा शॉट्स वीडियो जाल पाऊं कि इतने बड़े बड़े वीडियो डालने से फिर आप लोग भी बोर हो जाएंगे देख देख के तो यह फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे यह कलर हो जुका था कलर होने के बाद मैंने इसे कुछ घंटे सूपने के लिए छोड़ दिया था उसके बाद से फिर मैंने यह हार्ट को रिमोव किया और आप यह देख सकते हैं हार्ट को मैं रिमोव कर रही थी तो मैंने देख अगर कलर हाट के अंदर लग गया तो उसे जादा कोई टेंशन नहीं है वो निकल जा रहा है इसली आप देख सकते हैं तो यह देख सकते हैं आप जो अंदर में कलर लगा था उसे तो मैंने निकाल दिया अब इसके उपर मैं मारकर चलाओंगी में पास मारकर नहीं था नहीं हूँ आप लोग के जगह पर्मनेंट मारकर ही यूज करें मोटा वाला मारकर फटा फटा फठम लोग मारकर से बॉडर बना लेते हैं हाट का और हाँ वीडियो पसंद आये तो लाइक करें सस्क्राइब करें सस्क्राइब करने के बाद बैल आइकन भी जरूर दबाए तब तो आप लोगों को मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा और शेयर भी जरूर करें और यह कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ अपनी चैलेंज़ेस भी कमेंट करना ना भूलें और मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर तो यह आप देख सकते हैं मेरा मैं मारकर चला ली उसके बाद फिर से कुछ घंटी छोड़ दी ती उसके बाद से फिर मैं इसके उपर वर्नेश लगा रही हूं वर्नेश को भी आप अच्छे तरीके से चार ओर लगा लें और इसे फिर सूखने के लिए छोड़ दे मैंने और यह है इसका फाइनल लुक कैसा लग रहा है आप कमेंट करके जरूर बताए और आपको अब क्रिस्मस के लिए और कोई न्यू वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताए कि कैसे चाहिए आपको न्यू वीडियो चाहिए लाइक करें सस्क्राइब करें और भी जरूर करें और हां कमेंट करना ना बुलें कब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में बाइबाइब